Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Arman Shafiq and today the topic of our discussion is taxonomy of object, uh, educational objectives. According to paper point of view ये बहुत ही अहम टॉपिक है और first of all education objectives को समझने से पहले हमें जो है वो इसकी जो TAXONOMY है इसको कैटेगराइज करना या इसको क्लासीफाई करने से पहले, इसको एक्सप्लेन करने से पहले हमें पाँच हज़ार साल पीछे की तरफ मूव करना पड़ेगा। जिसमें पीछे मूव करने से पहले इसमें हमें अफलातून फरमाते हैं, एजुकेशन पे जो बात करते हुए फरमाते हैं कि एजुकेशन इंसान को उसकी खसूसियात को देखते हुए देनी चाहिए। एजुकेशन जो हैं वो जो हैं वो तीन किस्म की होती हैं अफलातून के नज़दीक। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दिमाग से सोचते हैं अफलातून के नज़दीक, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जिनमें इमोशंस ज़्यादा पाए जाते हैं, जिनमें फीलिंग्स ज़्यादा पाई जाती हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दिल से सोचते हैं, ना दिमाग से सोचते हैं, और ना वो इतने इंटेलिजेंट होते हैं, ना वो इतने बहादुर होते हैं। तो अफलातून के नज़दीक जो दिमाग वाले लोग हैं उनको जो है वो सोसाइटी को सर्व करना चाहिए। वो ऐसे सोसाइटी को सर्व करना चाहिए कि वो एक अच्छे सियासतदान बन सकते हैं, वो एक स्टेट को संभाल सकते हैं, या वो एक गुड एडमिनिस्ट्रेटर भी बन सकते हैं, जो अफलातून के नज़दीक है। और जो इमोशनल लोग होते हैं वो बहादुर होते हैं, सरहदों की जो है वो अच्छे तरीके से निगहबानी कर सकते हैं, या उनको जंगी फ़नून के मुतल्लिक़ काफ़ी ज़्यादा हौना होती है। इसके बाद जो अफलातून के नज़दीक जो तीसरे किस्म के लोग होते हैं वो इतना यानी कि उनको जो काम दे दिया जाए वो ना तो इतना बेहतर तरीके से सोच पाते हैं, ना ही उसको बेहतर तरीके से उनको जो काम दे दिया जाए वो उसको सर अंजाम देते हैं और अपना जो है वो उतना ही काम करते हैं जितना कि उनका आ, उनका जो है वो गुजारा या ज़िंदगी जो है वो बसर हो सके। उनको जो है वो अफलातून के नज़दीक जो है वो उनको स्टेट की जो ज़रूरियात हैं उनको पूरी करने पे लगा दिया लगा देना चाहिए। जैसा कि कोई शॉपकीपर हैं या फ्रूट्स के बिज़नेस से रिलेटेड हो जाना चाहिए, या जूते के बिज़नेस से, या कोई भी जो स्टेट्स की जो ज़रूरियात होती हैं बेसिक ज़रूरियात, उनकी तरफ उनको लगा देना चाहिए। लेकिन जैसे ही हम मॉडर्न एजुकेशन की तरफ मूव करते हैं तो जो मॉडर्न एजुकेशन है उसको अगर हम क्लासीफाई करें तो जो एजुकेशन है वो इंसान में तीन तब्दीलियाँ लेकर आ रही है। पहली तब्दीली तो ये है कि जो इंसान जब इल्म हासिल करेगा तो उसमें तीन तब्दीलियाँ आएंगी। एक, उसकी जो सोचने और समझने में उसकी बेहतरी आ जाएगी, या एक जो बच्चे को हम एक टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो वो उसको उसी के रिलेटेड सोचेगा, जिससे उसकी थिंकिंग एबिलिटी इन्हांस हो जाएगी। दूसरी ये है कि उसकी जो पर्सनैलिटी है वो भी डेवलप हो जाएगी। तीसरी जो मॉडर्न एजुकेशन को हम जो क्लासीफाई कर रहे हैं उसमें ये है कि उसको उसके अपने फील्ड में एक्सपर्ट बना देगी, यानी कि पहली उसकी थिंकिंग एबिलिटी को इन्हांस किया जाएगा, दूसरी उसकी फीलिंग्स यानी कि उसकी डेवलपमेंट ऑफ पर्सनैलिटी को इन्हांस किया जाएगा, और तीसरी उसकी जो टेक्निकल स्किल्स हैं उसको वो इसमें इन्हांस किया जाएगा। ये तो बात की हमने जो हम मॉडर्न दौर में रहते हैं, पहले तो कंप्यूटर का दौर नहीं होता था और आज जो हम एजुकेशन को क्लासीफाई कर रहे हैं वो इन्हीं तीनों पहलू को मद्देनज़र रखते हुए कर रहे हैं। तो अब हम ब्लूम TAXONOMY की तरफ आते हैं, जिसे बेंजामिन एस ब्लूम ने 1956 में जो है उसने जो है ऑब्जेक्टिव्स जो एजुकेशन के जो उन्होंने बनाने पे काम करना शुरू किया, तो उसने भी इन्हीं चीज़ों पे काम किया कि जो इंसान की ज़ात में जो एजुकेशन से रिलेटेड जो उसमें तब्दीलियाँ आती हैं इसके रिलेटेड उसने बेंजामिन एस ब्लूम ने इस पर काम किया। इसके बाद आ जाती है अफेक्टिव डोमेन। अफेक्टिव डोमेन जो है वो 1964 में कैराथोल ने जो है इस पे काम किया था। और इसके बाद आता है साइकोमोटर्स डोमेन जो कि 1972 में जो है वो सिम्पसन ने इस पे काम किया था। इनको मज़ीद जो हैं वो कोग्निटिव डोमेन जो है जिसमें जिसका मतलब है थिंकिंग एबिलिटी जिसमें इन्हांस की जाती है, जिसको बेंजामिन एस ब्लूम ने किया था, इसको मज़ीद कैटेगराइज किया गया है। और ये इसको जो है वो काफ़ी लेंथी हो जाएगा, इसलिए इसको मद्देनज़र रखते हुए इस आज लेक्चर को इतना ही वाइंड अप करते हैं। और फर्दर जो है अफेक्टिव और साइकोमोटर्स और कोग्निटिव डोमेन्स जो हैं इसको नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हम कंप्लीट करेंगे। Thanks and अल्लाह हाफिज़।